राम नाम जब करने से होते हैं ये फायदे एक व्यक्ति हमेशा इश्वर के नाम का जाप किया करता था धीरे धीरे वो काफी बुजोर्ण हो चला था इसलिए एक कमरे में ही पड़ा रहता था जब भी उसे श्रोच स्नानादी के लिए जाना होता था वो अपने बेटों को कभी भी आते थे इस दोरान में कभी कभी गंदे बिस्तर पर ही रात बिता दिया करते थे अब और ज्यादा बुरापा होने के कारण उन्हीं कम दिखाई देने लगा था एक दिन रात को निवरत होने के लिए जैसे ही उन्होंने आवाज लगाई तुरंट एक लड़का आत आवाज लगाने पर नी नहीं आते थे लेकिन ये तो आवाज लगाते ही दूसरे एक शन आ जाता है और बड़े कोमल सपर्ष से सम निवरत करवा देता है एक रात वह व्यक्ति उसका हाथ पकड़ लेता है और पोचता है कि सच बता तो कौन है मेरी बेटे तो ऐसे नहीं है अभी अंधिरे कमले में एक अलोके को जाला हुआ और उस लड़के रूपी ईश्वर ने अपना वास्तविक रूप दिखाया वह व्यक्ति रोते हुए कहता है हे प्रभू आप स्वयम मेरे निव्यती के कार्य कर रही है यदि मुझसे एकने प्रसन हो तो मुक्ती दे दो न प्रभू कहते हैं कि जो आप भूगत रही है वो आपके प्रारब्ध हैं आप मेरे सच्छे साधक हैं हर समय मेरा नाम जब करते हैं इसलिए में आपके प्रारब्ध भी आपकी सच्छी साधना के कारण स्वयम कच्वा रहा हुँ व्यक्ती कहता है कि क्या मेरे प्रारब्ध आपकी क्रिपा से भी बड़ी हैं क्या आपकी क्रिपा मेरे प्रारब्ध नहीं काच सकती हैं तब हुँ कहते हैं कि मेरी क्रिपा सर्वो परी है ये अवश्य आपके प्रारब्ध काच सकती है लेकिन फिर अगले जन में आपको ये प्रारब्ध भूबत में फिर से आना होगा यही कर्म नियम है इसलिए आपके प्रारब्ध मैं स्वयम अपने हाथों से कटवा कर इस जंग बरन से आपको बुक्ती देना चाहता हूँ इश्वर कहते हैं प्रारब्ध तीन तरह के होते हैं मंद तीवल तथा तीवरतम मंद प्रारब्ध मेरा नाम जपने से कट जाते हैं तीवर प्रारब्ध किसी सच्छे संध का संध करके श्रद्धा और विश्वास से मेरा नाम जपने पर कट जाते हैं परन्तु तीवरतम प्रारब्ध भूबत में ही पढ़ते हैं लेकिन जो हर समय श्रद्धा और विश्वास से मुझे जपते हैं। उनके प्रारब्द मैं स्वयम साथ लेकर कटवाता हूं। और तीवलता का अहसास मैं ही मुने देता हूं। प्रारब्द पहले रचा, पीछे रचा शरीर। तोसी चिंता क्यों करे भंजले श्री रगुबीर। श्री राम जय राम जय जय राम। जय जय सिया राम।